हेलो प्यारे बच्चों, क्या हालचाल, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से selctive learning adda में। तो प्यारे बच्चों, आज जो हम देखने वाले हैं आवेश के मात्रक, एमकेएस पद्धति में मात्रक क्या हो-, होता है, सीजीएस में क्या होता है, फिर उसके बाद हम मूल आवेश पर बात करेंगे। कल मैंने आपको बताया था, यानी कि नेक्स्ट वाले Lecture में, उसमें आपसे बात किया था कि भाई जो आपके मूल आवेश होते हैं ना, वो एक, एक, एक इलेक्ट्रॉन के क्या होते हैं, बराबर होते हैं। जो एक इलेक्ट्रॉन पे आवेश आता है वही आपका क्या होता है, मूल आवेश होता है। उसकी वैल्यू कितनी होती है, one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन। याद है कि नहीं याद है? चलो अच्छा, इसके बाद हम क्या करेंगे, आपको मैंने एक चीज़ और बताया था, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, आवेशों का क्वांटीकरण। तो उसमें आपको ये बताया गया था कि भाई जो आपके आवेश होते हैं किसी भी वस्तु पर, ठीक है, उसमें जो मूल आवेश होता है, मूल आवेश का मतलब इलेक्ट्रॉन, वह कभी भी है ना आधा तिहा नहीं हो सकते हैं, आधा तिहा नहीं हो सकते हैं, यानी कि वह होते हैं पूरा का पूरा, यानी कि एक इंटीग्रल मल्टीपल के फॉर्म में होते हैं। तो अब वो कैसे और उनको हम कब आधा तिहा लेंगे उसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो चलिए आज हम देखते हैं वैद्युत आवेश के मात्रक। देखो आपका जो होता है वैद्युत आवेश के मात्रक, ये एसआई पद्धति में इसका मात्रक क्या होता है, एम्पियर सेकेंड, या इसका दूसरा नाम बढ़िया वाला क्या है, कूलाम, ठीक है। अच्छा आप कहेंगे ये सर कैसे आया, आपको अगर याद हो, ठीक है, धारा बराबर क्या होता है, क्यू अपान टी, तो क्यू इक्वल टू कितना आ जाएगा, आई इंटू टी। आई से बात करो, ये कहेगा सर हमारा मान तो क्या होगा, एम्पियर, और समय का मान क्या होगा, समय का मात्रक सेकेंड, एसआई पद्धति में। अब अगर ऐसे ही बात किया जाए भाई सीजीएस में, ये आपके है ना बुक में नहीं लिखा होता, तो आप ध्यान रखिए, सीजीएस मात्रक में जो इसका सीजीएस पद्धति में जो इसका मात्रक होता है क्या होता है, स्टेट कूलाम होता है। क्या होता है, स्टेट कूलाम होता है। तो आप ध्यान रखिए सबसे ज़्यादा इसका यूज होने वाला है किसका, कूलाम। तो आपको ध्यान रखना है कहीं पर भी अगर ऐसे लिखा है दस कूलाम, यानी कि ये चार्ज का मैग्नीट्यूड है और ये उसका क्या है, मात्रक है, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। अब एक चीज़ और, अगर आपसे कोई पूछ ले ना एक कूलाम में कितने स्टेट कूलाम होते हैं, तो आप ध्यान रखना कितना, थ्री इंटू टेन के पावर ए नाइन स्टेट कूलाम। आप कहाँ से याद रखोगे, जैसे स्पीड होता है ना लाइट का कितना होता है, थ्री इंटू टेन के पावर एट होता है, थ्री इंटू टेन के पावर कितना होता है, एट। वैसे ही आप इसको याद रखोगे उसमें, लेकिन एक पावर क्या करोगे, ऐड कर दोगे। क्या करोगे, ऐड कर दोगे। तो ये आपका क्या आ गया भाई, एक कूलाम में कितना स्टेट कूलाम होता है, थ्री इंटू टेन के पावर एट। अब देखिए बात करें मूल आवेश के बारे में, किसके बारे में, मूल आवेश। तो देखो बहुत ही आसान है, जो आपका मूल आवेश होता है ना, ये कहता है कि सर किसी भी वस्तु पर, ठीक है, जो एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होता है 1.6 point six into ten के पावर माइनस के नाइनटीन कूलम, यही आपका क्या होता है भाई, मूल आवेश होता है। क्या होता है, मूल आवेश होता है, मूल आवेश होता है। इस पर आज हम कुछ न्यूमेरिकल भी करेंगे। क्या होता है भाई, मूल आवेश होता है, इसका ये मात्रक लिखा हुआ है, ठीक है। और आप कहेंगे सर एक से ज़्यादा हो जाए तो आप कहेंगे sir Q equal to N E ले लेंगे। यहाँ पे एन क्या है, नंबर ऑफ, नंबर ऑफ क्या है भाई, इलेक्ट्रॉन, ठीक है, उस वस्तु पर कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं वो बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। तो आप इसको नोट कर लें और उसके बाद है ना आप इसको है ना बराबर रिवीजन करते रहें, ठीक है। तो देखिए अब हम जो स्टडी करेंगे वो किसके ऊपर कर, करेंगे, मूल कण के ऊपर, है ना। तो आपको बताया गया भाई जो आपका मूल कण होता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की बात हो रही है। ये कहता है कि भाई अगर कोई पदार्थ, ठीक है, क्वांटीकरण देखो क्या कहता है, क्वांटीकरण, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, वो कहता है कि भाई कोई भी अगर पदार्थ है उसके अंदर अगर वो चार्ज है तो उसके पास क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे। क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे। भाई क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है ना, मतलब जो कोई किसी भी वस्तु पर क्या है, इलेक्ट्रॉन है, चार्ज है, तो वो इलेक्ट्रॉनों से मिल मिल के बने होंगे। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि इलेक्ट्रॉन का आधा हो या तिहा हो, ऐसा नहीं हो सकता है। ये मना कर देता है कौन, ई बाई थ्री सोचो, मतलब इलेक्ट्रॉन का आधा या तिहा करने की सोचो ना, तो ये मना कर देता है कौन, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, यानी कि आवेश का क्वांटीकरण, क्वांटीकरण, ठीक है। अब देखिए अगर आपसे कोई पूछ ले ना ये मूल आवेश कण किससे मिलके बना है, ठीक है, तो देखिए आपके ये ट्वेल्थ का पार्ट नहीं है, लेकिन थोड़ा समझ में आना चाहिए क्योंकि आप अब है ना ट्वेल्थ से आगे जाएंगे तो आपको थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए। तो देखिए आवेश का जो क्वांटीकरण होता है वह, वह क्या कहता है कि भाई कोई पदार्थ है तो उसके, उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन होंगे, क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन, वो एक पूर्ण नंबर के गुणक के रूप में होंगे, यानी कि पूरी तरह से होंगे, ऐसा कभी नहीं होगा आधा तिहा हो, ठीक है। लेकिन जब हम गए ना क्वांटम फिजिक्स में, किसमें, क्वांटम फिजिक्स में, ठीक है, ये बोला सर ये जो मूल कण है ना, ये जो मूल कण है, अरे ये तो भाई किससे मिलके बना है, क्वार्क से। किससे मिलके बना है, क्वार्क से। अब आप कहेंगे सर ये क्या चीज़ है, बवाल। तो देखिए जो क्वार्क है ना ये कहता है कि भाई जो आप है ना मूल कण जिसका नाम दे रहे हो, यानी कि फंडामेंटल, अ, चार्ज या पार्टिकल्स आप जो मान रहे हो ना, वो किससे मिलके बना है, क्वार्क से, ठीक है। अब जब इस क्वार्क से पूछा गया तो कितने प्रकार का होता है, तो ये बोला सर मैं छः प्रकार का होता हूँ। कितने? छः, ठीक है। अब देखिए सबसे ज़्यादा जो हमारा यूनिवर्स है ना जो बना हुआ है, ठीक है, यानी कि ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा जिसका यूज किया गया है ना वो किसका किया गया है, अप क्वार्क और डाउन क्वार्क का। तो पहले आप देख लीजिए कितने प्रकार के होते हैं, छः। अप क्वार्क, ठीक है, सेकंड नंबर आपका डाउन क्वार्क, ठीक है, और ये आपका क्या है, चार्म क्वार्क, टॉप क्वार्क, ठीक है, स्ट्रेंज क्वार्क और बॉटम क्वार्क, ठीक है। कितने हो गए आपके टोटल, छः। अब इससे बोला गया कि भाई जो आपका मूल कण है ना वो इनसे मिलके बना है। अब आप सोचो जब ये चीज़ है ना इससे मिलकर के है ना ये बना है, तो आप कह सकते हैं जो इलेक्ट्रॉन होगा ना उसका आधा तिहा कर सकते हैं। वो कहाँ पर कर सकते हैं, क्वार्क में, यानी कि इलेक्ट्रॉन को हम विभाजित कर सकते हैं। अब देखिए आप थोड़ा सा दिमाग यहाँ पर लगाएंगे, ये आपको जो ऊपर लिखा हुआ है ना ये वाले लाइन, ठीक है, यानी कि अप क्वार्क, चार्म क्वार्क और टॉप क्वार्क, ठीक है, इन पर जो आवेश होता है वो कितना होता है, प्लस टू ई अपान कितना, थ्री। लेकिन जो नीचे वाले हैं ना इन पर जो आवेश होते हैं, ठीक है, वो कितने होते हैं, माइनस के, माइनस के, माइनस के ई अपान कितना, थ्री। इतना इनके पास क्या होता है, चार्ज होता है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। अब थोड़ा सा और इसके बारे में हम नॉलेज, अ, गैदर करते हैं। अगर आपको है ना ये अच्छा समझ में आ रहा है, ठीक है, अच्छे से आ रहा है, तो भाई आप वहाँ पर एक सब्सक्राइब का बटन होगा, ठोक दो। तो देखो बच्चों आपका ये शायद नोट हो गया होगा। अब थोड़ा सा और समझना, ये जो क्वार्क होता है ना ये कहता है सबसे ज़्यादा अगर स्टेबल पूछा जाए, सबसे ज़्यादा स्टेबल ये होगा अप क्वार्क और डाउन क्वार्क, ठीक है। क्यों होगा, क्योंकि इसमें इसके पास जो द्रव्यमान होता है, ठीक है, मतलब इन छः में से है ना देखा जाए तो इन दोनों का द्रव्यमान जो होता है ना कम होता है। क्या होता है, कम, ठीक है। इस वजह से ये ज़्यादा क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे कुछ न्यूमेरिकल पर। देखिए प्यारे बच्चों यहाँ पर आपके लिए एक बहुत बढ़िया सा प्यारा सा न्यूमेरिकल। अब आओ इसको करते हैं कैसे सॉल्व करना है इसे। तो देखिए क्वेश्चन में क्या गिवन है, एक चालक पर कितना आवेश है, एट इंटू टेन के पावर माइनस सेवन। फिर उसके बाद ऋण आवेश, ये कैसा है भाई, ऋण आवेश है। फिर कह रहा है इस पर है ना सामान्य अवस्था में कितने इलेक्ट्रॉन से ये अधिक, अगर ऋण आवेश हम जानते हैं जिनके पास ऋण आवेश होता है उन पे इलेक्ट्रॉन की क्या होती है, अधिकता होती है। मुझसे कह रहा है ना कितने, कितने का मतलब होता है एन, ठीक है। जब पूछे ना कितने लोग थे तो आप क्या कहेंगे, क्या निकालना है, एन, ठीक है। तो आप सिंपल सा बोल देंगे क्यू की वैल्यू पता है मुझे, क्यू आप कैसे चेक कर पाएंगे, साइड में देख लेना कूलाम लिखा होगा, ठीक है, क्या लिखा होगा, कूलाम। तो आप ध्यान रखना वो आपका क्या होगा, आवेश होगा, क्या होगा, आवेश। अब देखिए आपको है ना एन निकालना है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालनी है, तो आप कहेंगे सर we know that, हम जानते हैं, हम जानते हैं, ठीक है। क्या जानते हो भाई, क्यू इक्वल टू क्या होता है, एन ई। अगर यहाँ से एन की बात किया जाए तो क्यू अपान क्या होगा, ई, ये नीचे चला जाएगा। अब देखिए क्यू की वैल्यू कितनी है, एट इंटू टेन के पावर माइनस के सेवन, और यहाँ पर ई का मान कितना है, one point six into ten के पावर माइनस के उन्नीस। ये देखो इसको काट दिया, ठीक है। अच्छा यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पे एक जीरो आ जाता है। तो अब देखिए जरा एट्टी अपान कितना हुआ, सिक्सटीन इंटू ये कट गया, यहाँ पे कितना बचेगा, माइनस के ट्वेल्व, ये माइनस का ट्वेल्व ऊपर गया, ठीक है, माइनस का ट्वेल्व ऊपर ऊपर जाएगा तो इसका पावर क्या होगा, पॉजिटिव होगा। इसको काट देगा ये, कितनी बार काटेगा, फाइव बार, तो five into ten to power twelve electron, इतने इलेक्ट्रॉन की क्या होगी, इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन की क्या होगी भाई, अधिकता होगी, क्या होगी, अधिकता। आप इसको नोट डाउन कर लें। अब देखो बच्चों यहाँ पर आपका एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या कह रहा है कि भाई एक हमारे पास, एक हमारे पास क्या है, बॉडी है, उस पर क्या है भाई, एक आवेशित चालक में चार सौ इलेक्ट्रॉन क्या है, बहुल्य है, बहुल का मतलब अधिकता है, ठीक है। फिर मुझसे कह रहा है भाई चालक में उपस्थित कुल आवेश तथा उसकी प्रकृति बताइए, ठीक है। प्रकृति तो हमें यहाँ से मिल जाएगी, ठीक है, कहाँ से, यहाँ से मिल जाएगी। आइए कुल आवेश के बारे में बात करते हैं। पहले गिवन लिखेंगे, क्या गिवन है आपको, ठीक है, गिवन, ठीक है, क्या गिवन है भाई, एन की वैल्यू दे रखा है, कितने हैं बोलो, कितने हैं, फोर, फोर थाउजेंड, ठीक है, यानी कि ये क्या है भाई, इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब देखिए और आपको है ना ई का मान तो पता होगा कितना होता है, one point six into ten के पावर माइनस के नाइनटीन कूलम। और यहाँ पर अगर कुल आवेश की बात किया जाए, कुल आवेश, तो कुल आवेश कहेगा सर हमारी वैल्यू तो होती है क्यू इक्वल टू क्या, एन ई, एन का मान रख दो उठा के यहाँ पे रखो फोर थाउजेंड और यहाँ पर ई का मान कितना, one point six into ten के पावर माइनस के नाइनटीन। समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आया? अब देखो हमने क्या किया भाई, देखो एन का मान रख दिया, ई का मान रख दिया यहाँ पर, है ना। एन की वैल्यू कितनी, चार हज़ार, और इसकी वैल्यू ई की वैल्यू ये रही पूरी, यहाँ पे रखा। अब दोनों को सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे देखिए कितने जीरो हैं, तीन, तो यहाँ पे तीन माइनस हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि इसका पावर प्लस का आएगा, इसका पावर माइनस का है, घट जाएंगे भाई बड़े में से। तो फोर का मल्टीप्लाई किस में होगा, वन पॉइंट सिक्स में, और यहाँ पर आपके तीन इसमें घटा दूँ तो कितना बचेगा, माइनस के सिक्सटीन भाई, ठीक है, कूलम। अब इसका मल्टीप्लाई इसके साथ कर लो, आपको पता है ना सोलह का मल्टीप्लाई चार में करो कितना होगा, सिक्सटी फोर, लेकिन एक नंबर के बाद क्या लगाना है, पॉइंट, तो टेन की पावर माइनस सिक्सटीन कूलम। समझ में आया कि नहीं आया, क्लियर है? ठीक है, अब आगे बात करते हैं, आप इसको नोट करें। देखो बच्चों आपके सामने एक और नया क्वेश्चन है, आप इसमें से बताना आपका कौन सा ऑप्शन सही है। आप इसको पढ़ें और कमेंट बॉक्स में बताइए इसका आंसर कौन सा सही है। चलो मैं करता हूँ। देखो एक साबुन के बुलबुले को ऋण आवेश दिया गया है तो उसकी त्रिज्या कम हो जाती है, बढ़ जाती है, अपरिवर्तित रहती है, या जानकारी अपूर्ण होने से, है ना, कुछ कहा नहीं जा सकता है, कुछ कहा नहीं जा सकता है, यानी कि इसमें से बताना कौन सा सही है। तो देखो आप ध्यान रखना, इसका अगर मैं थोड़ा सा आंसर के बारे में बात करूं तो देख, देखना, अगर कोई भी आवेशित बॉडी है तो वो अपने आप को स्टेबल रखना चाहती है, और स्थितिज ऊर्जा कहती है कि सर हम दूरी के क्या रहते हैं, व्युत्क्रमानुपाती रहते हैं। कैसे रहते हैं, व्युत्क्रमानुपाती। अब भाई वही आवेश लेंगे या वही देंगे जो अपने आप को क्या हो जाए, स्टेबल। स्टेबल कब होंगे, जब उनकी स्थितिज ऊर्जा क्या हो जाए, कम। अब आप बताओ इसकी स्थितिज ऊर्जा कब कब होगी कम, जब इसकी त्रिज्या बढ़ जाए। यानी कि ये अगर इलेक्ट्रॉन लिया होगा तो इस पे, ये अगर इलेक्ट्रॉन लिया होगा भाई, इस ये अगर इलेक्ट्रॉन लिया होगा तो अपनी स्टेबिलिटी को बढ़ाने के लिए क्या होगा, अगर स्टेबिलिटी बढ़ानी है, ठीक है, अगर स्टेबिलिटी बढ़ानी है तो स्थितिज ऊर्जा को क्या करना पड़ता है, कम, ठीक है। स्टेबिलिटी को अगर बढ़ानी है तो स्थितिज ऊर्जा को क्या करना पड़ता है, कम, तो रेडियस क्या हो जाएगा, अपने आप बढ़ जाएगा। यहाँ पर ऐसे सोचिए भाई, जब नेगेटिव चार्ज, जब हम उसको ऋण आवेश देते हैं यानी कि इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो धीरे धीरे उसका साइज अपने आप बढ़ने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो आंसर है वो कौन सा है, बी ऑप्शन, बढ़ जाती है, ठीक है। तो I hope आपका ये क्लियर हुआ होगा।
हाँ तो प्यारे बच्चों, अब देखो ये एक नया क्वेश्चन है आपके लिए। इसमें क्या कह रहा है कि किसी पिंड से एक सेकंड में कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं? Ten to power nine electron किसी अन्य पिंड में क्या किए जाते हैं, स्थानांतरित किए जाते हैं। तो एक कूलाम आवेश को स्थानांतरित करने में कितना समय लगेगा? तो आप कहेंगे सर टेन के पावर नाइन जो इलेक्ट्रॉन है ना, जो इलेक्ट्रॉन है वो कितने सेकंड लेते हैं, वन सेकंड लेते हैं, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन कितना समय लेगा, एक इलेक्ट्रॉन, केवल एक, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन कितना समय लेगा? तो आप इसको नीचे डिवाइड में कर दोगे भाई, नीचे ही तो आएंगे, टेन के पावर नाइन, ठीक है, इतना सेकंड लेंगे। अब आप कहेंगे सर इसमें आप चेक कर लो एक कूलाम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो देखो Q is equal to क्या होता है, एन ई, हमें एन निकाल लेते हैं भाई, एन is equal to क्या, क्यू अपान ई। तो देखो आप एन क्यू का मान कितना वन दे रखा है, ई का मान कितना one point six into ten, one point six into ten to power minus के कितना उन्नीस, ठीक है। देखिए पॉइंट हटाएंगे यहाँ पे कितना आएगा टेन, अब देखिए टेन अपान कितना सिक्सटीन, और इसको ऊपर भेज दो आप तो ये पावर प्लस हो जाएगा इसका नाइनटीन। एक काम करो इसको एक दे दो, मतलब ये हंड्रेड हो जाएगा आपका, ठीक है। यहाँ पे कितना होगा एटीन। अब देखिए आप इससे इसमें जब डिवाइड करेंगे तो कितनी बार जाएगा, छः बार, पॉइंट लग जाएगा, फिर कितनी बार जाएगा यानी कि टू बार, फिर एट बचा यानी कि अस्सी हो जाएगा तो फाइव बार जाएगा, इंटू टेन टू पावर कितना एटीन। इतने इलेक्ट्रॉन होंगे, ध्यान रखें एक कूलाम में कितने आवेश, अ, कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, six point two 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 five into ten के पावर कितना एटीन। अब निकालना है क्या भाई, इतने इलेक्ट्रॉन जब जाएंगे एक साथ ऐसे, ठीक है, कितना समय लेंगे। तो देखो हम क्या कहेंगे sir, six point two five into ten के पावर कितना वन एटीन इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का जो समय होगा ये डायरेक्ट इसमें गुणा हो जाएगा भाई। जब एक किलो का दाम पता है तो इतने का निकालना है, तो आप क्या करेंगे सिंपल इसमें गुणा कर देंगे, ten to power nine into, ठीक है, कितना आएगा six point two five into ten to power eighteen, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे, ये कट जाएंगे six point two five into ये कितना बचा यहाँ पर नाइन माइनस हो जाएगा नाइन बचेगा यहाँ पर, ठीक है, इतना समय लेगा, ठीक है। चाहे सेकेंड में आप चाहें इसको, अ, घंटे में या दिन में या आप वर्ष में निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको कैलकुलेट कर लेना, आपका ये आंसर है, ठीक है। तो I hope आपको ये यहाँ तक आपका क्लियर हुआ। अब हम आगे है ना, आगे नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे कूलॉम्ब्स लॉ, कूलॉम्ब्स लॉ क्या होता है, ठीक है, और उस पर हम उसमें बहुत अच्छी तरह से न्यूमेरिकल करेंगे जो आपके एग्जाम में बहुत शानदार तरीके से आता है। तो चलिए आप इसको नोट करिए, तब तक आपसे है ना मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।